Hello everyone, good morning to all of you, welcome to logicpathshala. आज की इस video में हम कवर करेंगे 15 December 2022 के important current affairs के क्वेश्चंस। इस video का pdf आप लोगों को मिल जाएगा टेलीग्राम ग्रुप से, लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो फ्रेंड्स, ये जो इंपॉर्टेंट सेशन है वो आपके सभी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, हम आपसे एक सजेशन लेना चाहेंगे, क्या हम current affairs marathon की एक सीरीज शुरू करें जिसमें आपको 2022 के जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उन सभी को हम उन वीडियोस में कवर करेंगे। पार्ट वाइज आपको ये वीडियोस मिलेंगी। तो आप लोग हमें बताएँ कि थोड़ा सजेशन दें कि इसे आपको शुरू करें, आपको current affairs को रिवाइज़ करना है पूरे साल का एक साथ, तो किस तरीके से आप चाहती हैं, तो आप अपने सजेशन भी हमें दे सकते हैं, टेलीग्राम पर भी हमसे शेयर कर सकते हैं। तो चलिए फिर इस इंपॉर्टेंट सेशन को शुरू करते हैं मोटिवेशन कोट से। Every morning you have two choices, continue to sleep with your dreams और wake up and chase them. ठीक है, हर एक रोज़ हम सपना देखते हैं कि हमें लाइफ में ये अचीव करना है, तो अब आपके पास हर एक मॉर्निंग में दो चॉइसेस होती हैं, या तो भाई आप सपना ही देखते रहो, लेटे ही रहो, सपना ही देखते रहो, या फिर उन सपनों को पूरा करने के, उन सपनों को चेज़ करने के लिए मेहनत करो, उठो और मेहनत करने पे जुट जाओ। तो आपको क्या करना है, आपको क्या खुद से आपकी देखिए चॉइस होती है, तो देखिए इसलिए आलस छोड़ना होगा, उठना होगा और उस काम पर लगना होगा जिसे आप चाहते हैं पूरा करना। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं क्वेश्चन फर्स्ट से। पहला क्वेश्चन है, which of the following country will host an international conference standing with the Ukrainian people. कौन सा देश यूक्रेनी लोगों के साथ खड़े अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की मेजबानी करेगा? तो फ्रेंड्स इसकी मेजबानी कौन सा देश करेगा? Answer is France. और ये अगर हम बात करें कॉन्फ्रेंस एक्चुअली में कहाँ होगी, तो फ्रांस की जो कैपिटल है पेरिस, पेरिस में जो है इस कॉन्फ्रेंस को आयोजित किया जाएगा। देखिए इसका उद्देश्य क्या है, इसका उद्देश्य ये है कि यूक्रेन के जो लोग हैं उन्हें इंटरनेशनली सपोर्ट करना और उनकी जो भी ज़रूरतें हैं, जो भी उनकी नीड्स हैं, तो अर्जेंट में ह्यूमैनिटेरियन नीड्स यानी जो भी उनके मानवीय ज़रूरतें हैं उनको पूरा करना, ये इस कॉन्फ्रेंस का मेन उद्देश्य है। तो एक तरीके से वहाँ पे लोगों की मदद करने के लिए, क्योंकि यूक्रेन के जो लोग हैं वो काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्टीज़ को फेस कर रही हैं सभी ज़्यादातर सेक्टर्स में, जैसे इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई हो गया या फिर फूड सिक्योरिटी, वाटर सप्लाई और मेडिकल केयर, तो इन सभी में काफ़ी डिफ़िकल्टीज फेस कर रही हैं। तो उनकी वो ज़रूरतों को पूरा करने के उद्देश्य से ही इसको आयोजित किया जाएगा। इस इवेंट में 47 कंट्रीज़ के साथ साथ 22 इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के जो भी रिप्रेजेंटेटिव्स होंगे वो इस इवेंट में शामिल रहेंगे।
बात करते हैं फ्रांस की। तो फ्रेंड फ्रांस के पास में अगर बात करें तो इधर आप देख सकते हैं अटलांटिक ओशियन है और यहाँ पे अगर आप देखें तो मेडिटेरियन ओशियन है। फ्रांस की कैपिटल है पेरिस। फ्रांस में अगर हम बात करें प्रेसिडेंट कौन है, इमैनुअल मैक्रॉन, और प्राइम मिनिस्टर हैं Elisabeth Borne. Next question is what is the rank of India in the 2022 Hurun Global 500 list जो कि अभी हाल ही में रिलीज़ हुई है। तो हुरून ग्लोबल 500 लिस्ट में भारत की जो रैंक रही है, भारत इसमें रहा है फिफ्थ प्लेस पे, टॉप पे रहा है यूएस, यूएस ने इसमें टॉप किया है और चाइना जो रहा है वो इसमें सेकंड प्लेस पे रहा है। दो चीज़ ध्यान रखिएगा, एक तो टॉप की प्लेस और साथ ही में आपको ध्यान रखना है इंडिया की प्लेस जो कि फिफ्थ नंबर पे रही है इंडिया की प्लेस। इस लिस्ट के according Reliance industry most valuable company रही है, उसके बाद है TCS, then HDFC bank. अब चलिए कुछ और रैंकिंग्स को रिवाइज करते हैं, क्योंकि हम रिवीजन देखिए जितना ज़्यादा करेंगे उतना ही ज़्यादा आपको पुराने current affairs भी याद रहेंगे। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में इंडिया की रैंक रही फोर्टीथ और टॉप पे रहा स्विट्ज़रलैंड। जेंडर गैप इंडेक्स में भारत रहा वन थर्टी फिफ्थ नंबर पे, टॉप पे रहा आइसलैंड। रिन्यूएबल एनर्जी इंस्टॉलेशंस के मामले में इंडिया रहा तीसरे नंबर पे और टॉप पे रहा चाइना। वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स में भारत की जो रैंक रही है थर्टी सेवन नंबर पे रही है और टॉप पे रहा है फ्रेंड्स इसमें डेनमार्क। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ती हैं, the eighth edition of the India International Science Festival will be held in which city. तो जो आठवां अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव हुआ है ये किस शहर में आयोजित किया जाएगा? तो फ्रेंड्स इसका आयोजन किया जाएगा भोपाल में और 2023 यानी जनवरी 2023 में देखिए इसका आयोजन किया जाएगा कहाँ पे, भोपाल में। और एडिशन कौन सा रहेगा ये भी ध्यान रखेंगे, आठवां। इसका उद्देश्य ये है कि साइंस, टेक्नोलॉजी और इनोवेशन के फील्ड में जो भी हमारी कंट्री की अचीवमेंट्स हैं उनको सेलिब्रेट करना, जो भी हमने देखिए उपलब्धियां हासिल करी हैं उनका जश्न मनाना ही इसका मेन उद्देश्य है। इसके अलावा बात करें अगर हम इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल की, इसकी शुरुआत देखिए 2015 से में हुई थी और ये इसका आठवां एडिशन है। पहला और दूसरा जो एडिशन था वो न्यू दिल्ली में हुआ था, फिर तीसरा एडिशन हुआ चेन्नई में, चौथा एडिशन हुआ लखनऊ, पांचवा एडिशन हुआ कोलकाता, सिक्स जो है वो वर्चुअल मोड में हुआ था और सेवेंथ हुआ था गोवा में। और अब एट्थ एडिशन का आयोजन किया जाएगा फ्रेंड्स कहाँ पे, भोपाल में। अगला क्वेश्चन है, who has inaugurated the statue of Mahakavi Subramaniam Bharathiyar at the renovated house of Bharatiyar at Varanasi via video conference. Video conference के माध्यम से वाराणसी में भरतियार के पुनर्निर्मित घर में महाकवि सुब्रमण्यम भरतियार जी की जो प्रतिमा है इसका उद्घाटन किसने किया है ये बताना है। तो फ्रेंड्स इसका उद्घाटन किया गया है तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन जी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। अच्छा फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर हम बात करें थोड़ी सी important news Narendra Modi ji से रिलेटेड, तो देखिए चलिए रिवाइज करते हैं। तो प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने अभी इनॉग्रेट किया था silver jubilee edition of Bengaluru tech summit का। तो इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के द्वारा। इसके अलावा फ्रेंड ध्यान रखेंगे, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने डिक्लेयर किया जो मानगढ़ धाम है, और ये मानगढ़ धाम कहाँ पे है? राजस्थान में। इसे नेशनल मॉन्यूमेंट डिक्लेयर किया गया। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने एक नया स्ट्रेटेजिक एयर बेस को लॉन्च किया गुजरात के देसा में जो है इसे लॉन्च किया गया। Then friends important news है, प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के द्वारा मिशन स्कूल्स ऑफ एक्सीलेंस को लॉन्च किया गया कहाँ पे? गुजरात स्टेट में। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने पीएम किसान सम्मान सम्मेलन 2022 को इनॉग्रेट किया और कहाँ पर किया गया इनॉग्रेट? इसे न्यू दिल्ली में। इसके अलावा friends prime minister Modi ji के द्वारा जो गुजरात का मेहसाना डिस्ट्रिक्ट है, मेहसाना डिस्ट्रिक्ट, मेहसाना डिस्ट्रिक्ट में एक विलेज है मोधेरा विलेज, जिसे 24 into seven solar powered village घोषित किया गया। तो ये हमारी important news है जो कि हमें ध्यान रखनी है। अब क्वेश्चन के ऊपर बात कर लेते हैं। तो इस स्टैचू को तमिलनाडु के chief minister M K Stalin ji ने इनॉग्रेट किया। स्टालिन ने अपनी शताब्दी पर एक स्मारिका यानी अपनी सेंचुरी पर एक स्मारिका सोविनियर को भी रिलीज़ किया है। भरतियार जी की one forty first birth anniversary on behalf of the state government, यानी राज्य में अलग-अलग स्थानों पर जो है इनकी बर्थ एनिवर्सरी को, अ, जो है आयोजित किया गया। भरतियार की बात करते हैं, ये Tamil writer, poet, journalist, Indian independence activist, social reformer, अ, जो है वो ये रहे थे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, which among the following has been awarded the first rank among all Group A ministries department at autonomous bodies in grievance redressal index for November 2022? तो नवंबर के लिए शिकायत निवारण सूचकांक में सभी जितने भी ग्रुप ए की मिनिस्ट्रीज़ हैं, विभाग हो गए या फिर स्वायत्त निकाय है, उसमें प्रथम रैंक से सम्मानित किया गया है किसे?
Answer is Unique Identification Authority of India, जिसे हम शॉर्ट में कहते हैं यूडई। इसने अगेन देखिए इसमें टॉप किया है। ये लगातार चौथा ऐसा चौथा महीना है जिसमें यूडई ने जो है वो टॉप किया है, पहले स्थान पे रहा है। यूडई का जो नया op-, new open source C R M यानी कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट सिस्टम है, वो एक तरीके से, अ, जो भी यूज़र एक्सपीरियंसेस हैं उसको बढ़ा रही है, उसका एनहेंस कर रही है और जो भी सर्विसेज ये लोग डिलीवर कर रही हैं उसमें भी काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट कर रही हैं। तो इनका जो पूरा ये सिस्टम है देखिए, और इसी सिस्टम के साथ में ये लगातार चौथे महीने में जो है टॉप पोजीशन पे रही है। Unique Identification Authority of India की स्थापना 28 जनवरी 2009 को हुई। हेडक्वार्टर है इसका न्यू दिल्ली में। सीईओ हैं सौरभ गर्ग और इसके चेयरमैन हैं जे सत्यनारायण। नेक्स्ट है क्वेश्चन फ्रेंड्स हमारा, Which airline has been awarded the Safety Performer of the Year Award by GMR Delhi Airport Awards for being the top performer among the self-handling airlines? स्वयं संचालन एयरलाइनों में शीर्ष प्रदर्शन करने के लिए किस एयरलाइन को जीएमआर दिल्ली एयरपोर्ट अवार्ड्स के द्वारा safety performer of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है स्पाइस जेट एयरलाइन को। तो सिंपली बस आपको इतना ध्यान रखना है कि कौन सी एयरलाइन को ये अवार्ड दिया गया। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है देखिए, Which of the following Indian actor is among the 8 people who will take flight around the moon on a spaceship? आप सभी जानते हैं कि 8 लोगों को देखिए सिलेक्ट किया गया है जो कि मून पर, अ, जाएंगे। तो उसी में से एक इंडियन भी है, एक इंडियन एक्टर भी हैं। उनका नाम क्या है? उनका नाम है देव जोशी। आपने बहुत ही एक फेमस सा, अ, सीरियल आता था, आपने उसमें इनको देखा होगा और उसका नाम चलिए मैं बता देती हूँ, बालवीर। तो बालवीर के जो एक्टर हैं देव जोशी, ये उन 8 लोगों में से हैं जो कि जो स्पेस एक्स की मून ट्रिप पे पूरा जो 8 लोगों का क्रू जाएगा उसमें से एक होंगे Dev Joshi. They will travel around the moon's orbit on the spacecraft Starship, जो कि एलन मस्क के स्पेस एक्स के द्वारा डेवलप किया गया। 6 डेज़ के लिए, 6 दिनों के लिए देखिए, अ, अ, छः जाएंगे। It will not land on the moon, चांद पर नहीं उतरेंगे, बट ये एक तरीके से वहाँ पे, अ, वो ट्रैवल करके जो है वो वापस अर्थ पर आ जाएंगे। यहाँ पे मैंने उन 8 पीपल्स का नाम दिया है, K-pop star T O P, American DJ Steve Aoki, American YouTuber है टिम डोड, शेष कोरियोग्राफर है येमी एडी, आयरिश के फोटोग्राफर हैं Rhiannon Adam, British photographer Karim Lia, American film maker Brendan Hall और बालवीर के जो लीड एक्टर हैं देव जोशी। ये 8 लोग जो हैं वो सिलेक्ट हुए हैं इस ट्रिप पे जाने के लिए।
Next question is General Miroslaw Hermaszewski, who passed away recently at the age of 81, was the only astronaut of which country? किस देश के ये एकमात्र अंतरिक्ष यात्री थे? राइट आंसर है पोलैंड। तो फ्रेंड्स, ये पोलैंड के एकमात्र अंतरिक्ष यात्री थे, इनका भी हाल ही में निधन हुआ है। और, अ, इन्होंने देखिए एक सोवियत स्पेसक्राफ्ट गया था 1972 में, तो 9 डेज़ के लिए जो है, अ, ये और उनके सोवियत जो कॉस्मोनॉट थे जिनका नाम क्या है, प्योत्र किलमुक, अ, ये इन्होंने जो है वो पृथ्वी की परिक्रमा की थी और अभी इनका हाल ही में निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, which of the following organisation has announced doctor Jeremy Farrar as its new chief scientist? तो डॉक्टर जेरेमी फरार को अपना नया मुख्य वैज्ञानिक घोषित किसने किया है? Answer is W H O. W H O की बात करें 1948 में इसकी स्थापना हुई है, हेडक्वार्टर है जेनेवा स्विट्जरलैंड और डायरेक्टर जनरल है Tedros Adhanom. Next question is who has been conferred with the 25th Shri Chandrashekhar, Chandrasekharendra Saraswati National Eminence Award recently? 25वें नंबर के जो एस आई ई एस अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर है फ्रेंड्स वेंकैया नायडू जी को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ये हमारे फॉर्मर वाइस प्रेसिडेंट रहे थे जिन्हें इस अवार्ड से सम्मानित किया गया। ये जो अवार्ड है ये दिया जाता है in the fields of public leadership, community leadership, science and technology, social thinkers, जिन्होंने अपने फील्ड में बहुत ही आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन दिया है, उसी के लिए ये अवार्ड दिया जाता है। इस अवार्ड की शुरुआत साउथ इंडियन एजुकेशन सोसाइटी के द्वारा 1998 में की गई थी in the memory of late seer of Kanchi Shri Chandrasekharendra Saraswati ji. तो इन्हीं की याद में जो है इस अवार्ड को शुरू किया गया था। इसी के साथ फ्रेंड्स कुछ और अवार्ड्स की बात करते हैं तो देखिए Kamala Devi Chattopadhyay N I F book prize ये जीता है चिपको मूवमेंट बुक ने जो कि शेखर पाठक ने लिखी। Bankers bank of the year का अवार्ड मिला केनरा बैंक को। अर्थशॉट प्राइज मिला तेलंगाना के स्टार्टअप खेती को। I C F T UNESCO Gandhi medal से सम्मानित किया गया ईरानियन फिल्म नारगिसी को। Champions of the earth award से सम्मानित किया गया है पूर्णिमा देवी बर्मन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है which team has been crowned as a champions of fourth tennis premier league 2022? तो बताना है कि किस टीम को चौथे टेनिस प्रीमियर लीग के चैंपियंस के रूप में जो है ताज पहनाया गया या इन्होंने जीता है। तो आंसर इज हैदराबाद स्ट्राइकर्स ने देखिए फोर्थ टेनिस प्रीमियर लीग का जो है टाइटल जीता है। फाइनल मैच जो हुआ था वो पुणे महाराष्ट्र में हुआ था।
तो सिंपल यहाँ ध्यान रखिएगा। Next and very important question, who has won the ICC women's player of the month? कौन से मंथ की बात हो रही है? नवंबर। तो नवंबर महीने के लिए आईसीसी महिला प्लेयर ऑफ द मंथ का खिताब किसने जीता है? आंसर इज सिद्रा अमीन ने जो है फ्रेंड्स ये खिताब जीता है। और सिद्रा आमीन कौन सी टीम से बिलोंग, कौन सी टीम से हैं? पाकिस्तान से। अब इसी में हमें men's of player of the month की भी बात करें तो इंग्लैंड के कैप्टन जॉश बटलर जो है इनको मिला है, ये मेंस की कैटेगरी में इन्होंने ये अवार्ड जीता है। अब रिवीजन के लिए मैंने देखिए अभी तक जितने भी हैं अक्टूबर महीने के पूरे ये men's player of the month हैं सभी, और यहाँ पर आपको दिख रही होगी लिस्ट पूरी women's player of the month की। तो आप हर एक महीने का देखें, जैसे जनवरी की बात करें तो इंग्लैंड की हेदर नाइट ये चुनी गई प्लेयर ऑफ द मंथ के लिए, फरवरी में न्यूजीलैंड की एमिलिया केर। इस तरीके से हमें सभी जो है फ्रेंड्स अच्छे से ध्यान रखनी है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, who has become the third cricketer in history to score ten thousand run test run recently? दस हज़ार टेस्ट रन बनाने वाले इतिहास में तीसरे क्रिकेटर कौन बनी है? तो फॉर्मर इंग्लैंड के जो कैप्टन रहे जो रूट, ये तीसरे प्लेयर बने हैं जिनके टेस्ट मैच में टेन थाउजेंड रन कंप्लीट हुए हैं। और इसी के साथ पचास विकेट लेने वाले टेन थाउजेंड रन बनाने और पचास विकेट लेने वाले इतिहास के तीसरे क्रिकेटर बने हैं। इनसे पहले जैक्विस कालिस जो कि साउथ अफ्रीकन हैं और स्टीव वॉ ये फॉर्मर ऑस्ट्रेलियन कीपर हैं, इन्होंने भी टेन थाउजेंड रन जो है वो स्कोर करे और तीसरे प्लेयर जो बने हैं उनका नाम है जो रूट। तो फ्रेंड्स इसी के साथ हमारे यहाँ पे जितने भी क्वेश्चंस थे वो सभी क्वेश्चंस होते हैं यहाँ पे कंप्लीट। अब टाइम आता है रिवीजन करने का, तो चलिए फिर साथ में क्वेश्चंस को रिवाइज करते हैं। पहला क्वेश्चन है, who has won gold in the women's air pistol 65 national shooting championship competition pistol जो कि हुआ भोपाल में, तो इसमें गोल्ड मेडल जीता है दिव्या ने। अगला क्वेश्चन है, who was sworn in as the eighteenth chief minister of Gujarat? तो गुजरात में सेकेंड टर्म के लिए चीफ मिनिस्टर कौन बने हैं? Bhupendra Patel. Which state forest department has launched Vanikaran project to restore natural vegetation? तो ये वनीकरण प्रोजेक्ट शुरू किया है केरल की सरकार ने। Which state has been awarded for its initiative Jan Andolan against tuberculosis? तो कौन से स्टेट को सम्मानित किया गया है? Right answer is Meghalaya. Which of the following state has launched the climate change mission to protect the natural resources in the states? तो क्लाइमेट चेंज मिशन को लॉन्च किया है फ्रेंड्स तमिलनाडु गवर्नमेंट ने।
The fifth edition of Muziris Biennale, the country's largest contemporary art exhibition, ये कौन से शहर में शुरू हुआ? तो फ्रेंड्स ये शुरू हुआ है आपका कोची में। अगला क्वेश्चन है, the government of India has extended the PM street vendors Atmanirbhar Nidhi scheme. तो जो पीएम स्वनिधि स्कीम है इसे बढ़ा दिया गया है December 2024 तक के लिए। Union Railway Minister Ashwini Vaishnaw has announced a new train Kashi Tamil Sangamam as a part of which initiative? तो ये पार्ट है आज़ादी का अमृत महोत्सव का। Recently, which edition of Kathmandu International Film Festival has concluded in Kathmandu, Nepal? तो कौन सा एडिशन हुआ इसका? Answer is twentieth. Which of the following country has successfully launched first ever Arab built lunar spacecraft जिसका नाम है राशिद रोवर? इसे सफलतापूर्वक लॉन्च किया है किसने? यूएई देश ने। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे इस कंप्लीट क्वेश्चंस। कल आप लोगों से क्वेश्चन पूछा गया था। तो फर्स्ट क्वेश्चन था कि इंडिया के लिए जो वर्ल्ड बैंक के कंट्री डायरेक्टर अपॉइंट हुए उनका नाम है ऑगस्ते तानो कौमे। सेकंड क्वेश्चन था हमारा चाबहार डे। तो यूनियन मिनिस्टर सर्बानंदा सोनोवाल जी ने चाबहार डे कॉन्फ्रेंस को इनॉग्रेट किया कहाँ पे? मुंबई में। तो थैंक यू सो मच, आप सभी ने बहुत सही आंसर करे, सभी के राइट आंसर भी रहे। आज के कमेंट है Neha Agarwal and Pallavi Kumari. So thank you so much once again. इसी तरीके से आप डेली बेसिस पे कमेंट करते रहें। तो आज के हमारे कुछ क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं, जिसमें से पहला क्वेश्चन है the ancient port site of Godavay is located in which country? तो गोदावे का जो प्राचीन बंदरगाह स्थल है किस देश में स्थित है? सेकंड क्वेश्चन है ऋग्वेद में किस जैन तीर्थंकर का उल्लेख किया गया है? चार हमारी वेदांत हैं जिसमें से बात हो रही है ऋग्वेद की। तो फ्रेंड्स इन क्वेश्चंस के आंसर आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। तो इसी के साथ ये video हमारी होती है यहाँ पे कंप्लीट। video आपको कैसी लगी? अगर आपको video अच्छी लगी, कंटेंट अच्छा लगा तो फ्रेंड्स प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें इसे ज़्यादा से ज़्यादा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि और भी जो स्टूडेंट्स हैं वो हमसे कनेक्ट हो सके और वीडियोस का बेनिफिट ले सकें। Thank you so much for watching this video.